Hello friends, welcome back to my channel smile openly with doctor Poonam. आज का हमारा जो टॉपिक है वो इस, वो यही है कि दांतों की सफाई करवाने में या dental scaling करवाने में कितना खर्च हो जाता है। मेरे बहुत सारे व्यूवर्स हैं जो मुझे कमेंट करके ये पूछ रहे हैं कि मैम हम सफाई करवाना चाहते हैं दांतों की, तो इसका, इसकी कॉस्ट कितनी पड़ेगी, इसमें कितना खर्चा लग जाएगा। तो ये मेरे सब उन्हीं व्यूवर्स के लिए है या जो दांतों की सफाई करवाना चाहते हैं उन सभी व्यूवर्स के लिए है। तो मैं हूं Dr poonam और आप देख रहे हो मेरा चैनल स्माइल ओपनली। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिए ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। दांतों की सफाई का जो ट्रीटमेंट है वो डिपेंड करता है कि आपके दांत कितने ख़राब हैं, यानी कि अगर आपके मिनिमम कैलकुलस है, हल्की स्टेंस है तो वो जल्द मतलब वो जल्दी ठीक हो जाते हैं, जल्दी क्लीन हो जाते हैं तो उसकी कॉस्ट कम आती है। लेकिन आपके स्टेन बहुत ज़्यादा है, ब्लैक हो चुके हैं, ब्राउन स्टेनिंग है, कैलकुलस बहुत हाई है, पायरिया की प्रॉब्लम है तो उसकी कॉस्ट अलग आती है। तो अलग-अलग आपकी जो दांतों की कंडीशन क्या है, मेन ये इसी पे डिपेंड करता है। साथ ही ये डिपेंड करता है कि आप कौन सी जगह से बिलोंग करते हो, ये भी आ, कौन से सिटी से बिलोंग करते हो, कौन से गांव से बिलोंग करते हो, ये भी इसके ट्रीटमेंट में आता है। तो नॉर्मली जो कॉस्टिंग होती है, अगर आपके दांत बहुत मिनिमम है, हल्के कैलकुलस स्टार्ट हुआ है, अगर फूड लॉजमेंट की वजह से आपके दांत येलोविश हो गए हैं, पीलापन हो गया है और कैलकुलस बन गया, स्टार्टिंग कैलकुलस जो होता है, प्लाक फॉर्म हुआ है, अगर उसकी क्लीनिंग की जाती है, scaling की जाती है तो उसकी रेट कम ही पड़ती है। नॉर्मली क्लिनिक्स में आठ सौ रुपये में, आठ सौ से पंद्रह सौ के बीच में scaling हो जाती है और आपके दांत साफ़ हो जाते हैं। और कुछ क्लिनिक्स में ये फाइव हंड्रेड में भी हो जाता है अगर स्टार्टिंग कैलकुलस है, क्योंकि उसमें बहुत टाइम कम लगता है। लेकिन अगर आपने तंबाकू च्यूइंग की है, पान पुड़िया खाया है, उसकी वजह से आपके दांत एकदम येलो हो गए हैं, बहुत ज़्यादा स्टेनिंग हो गई है, तो उसको रिमूव करने के लिए, उसको क्लीनिंग करने के लिए दो या तीन विजिट लगते हैं। बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं तो उनको सफाई करने के लिए टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है और विजिटिंग भी लगती है। तो ऐसे केसेस का जो ट्रीटमेंट है वो पंद्रह सौ से लेके पैंतीस सौ रुपये तक पड़ता है। वो भी डिपेंड करता है कि उनके कंडीशन क्या है, कितना ज़्यादा ये ख़राब हुए, कितनी ज़्यादा स्टेनिंग है। और नेक्स्ट, अगर आपके कैलकुलस है, बहुत सारे पेशेंट या लोग ऐसे होते हैं जिनके कैलकुलस फॉर्म होता है बहुत ज़्यादा फॉर्म में और उसकी वजह से पायरिया बन जाता है, पेरियोडोंटाइटिस हो जाता है। तो उसका जो ट्रीटमेंट होता है वो अलग होता है, क्योंकि कैलकुलस रिमूव करने के बाद root planing की जाती है और उसको अंदर से डीप क्लीनिंग की जाती है। तो उसका जो खर्चा है वो लगभग आपके 2000 से 4500 के बीच में पड़ता है। उसमें आपकी थ्री विजिटिंग होती है। तो लगभग अगर आपके दांतों में आप scaling करवाना चाहते हैं, आप रेगुलर scaling करवाना चाहते हो कि हर थ्री मंथ्स में मेरे दांतों को साफ़ रखना है और सफाई रखनी है, इस वजह से मुझे scaling करवानी है, तो आपको बहुत ज़्यादा पे नहीं करना पड़ेगा। आपके थाउजेंड के अंडर अंडर आपके दांतों की सफाई हो जाएगी। लेकिन अगर आपने बहुत टाइम हो गया, आप पान पुड़िया खाते हो, तंबाकू च्यूइंग करते हो, आपके दांत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं, तो अगर उनको क्लीन करवाना है तो उसमें आपको थोड़े पे आपका जो खर्चा है वो ज़्यादा है। तो मैं तो आपको यही सजेशन दूंगी कि हर थ्री मंथ्स में अपने दांतों की सफाई कीजिए, अपने दांतों को मजबूत बनाइए। कोई भी पान पुड़िया अगर आप खाते हो, तंबाकू चबाते हो तो उसको अवॉइड कीजिए ताकि आपके दांत ख़राब ना हो। और अगर आप हर scaling आपके क्या होता है कि जनरली लोग दांतों में ब्रश करते हैं, बहुत कोशिश करते हैं कि उनके दांत हैं वो एकदम क्लीन हो जाए, दिन में दो बार ब्रश करते हैं, अंदर से भी ब्रशिंग करते हैं, लेकिन फिर भी प्रॉपर ब्रशिंग नहीं हो पाती है। तो इस वजह से हल्का हल्का उनके फूड लॉजमेंट बनता जाता है और फिर वो कैलकुलस की फॉर्म ले लेता है। तो वो हम मैनुअली उसको नहीं निकाल सकते, हम बहुत कोशिश करते हैं उसके बाद भी उसको क्लीन नहीं कर सकते क्योंकि हमारे दांतों की शेप ऐसी होती है। तो ऐसी कंडीशन में आपको डेंटिस्ट के पास जाके हल scaling करवा लेनी चाहिए, स्टार्टिंग scaling, जिससे आपको दांत भी स्वस्थ रहेंगे, मजबूत रहेंगे और आपको जो आगे की जो परेशानी है जैसे कैलकुलस ज़्यादा फॉर्म हो जाता है, पायरिया बन जाता है, तो उसका भी सामना नहीं करना पड़ेगा। तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। दांतों से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.